हेलो एवरिवन यह आज की दूसरी अपडेट है इग्नू के स्टूडेंज के लिए इग्नू ने दो नोटिफिकेशन जारी करें रिवालुएशन को लेकर सो देख लेते हैं क्या कहा गया है नोटिस में आप यह नोटिस देख सकते हैं इग्नू की ओफिशल वेबसाइट पर जाकर www.ignu.ac.in और अगर आपको यह नोटिस दारेक्ट देखने हैं तो आप हमारे टेलिग्राम चानल पर भी देख सकते हैं हमने यह नोटिस वहाँ अप्लोड कर दिया है चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है वीडियो शुरू करने से पहले जो हमारे चैनल पर पहली बार आया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वह हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले ऐसी और वीडियो के लिए अगर आप चाहते हैं कि हमारी वीडियो अप्लोड होने की आपको नोटिफिकेशन मिले तो आप बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं यह आज का नोटिस है जो इगनों ने रिलीज करा है स्टूडिन्स के रिवालुएशन को लेकर हमें पता है अभी कुछ रिजर्ट्स दिख्लियर करे गए हैं दिसेंबर 2019 के यह उन स्टूडिन्स या कोर्स के लिए है जिनके रिजर्ट्स 20 फेब 2020 के बाद आया है अब देखते हैं दूसरा नोटिस दूसरा नोटिस भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कश्मीर में इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी गई है ऐसे में मुश्किल है मांके स्टूडेंट के लिए ऑनलाइन कुछ क्लास ले सके या कुछ देख सके उनके लिए नोटिफिकेशन है कि वो अपना रिवालुशन फॉर्म भर सकते हैं ओफलाइन मोड में जो स्टूडेंट स्टूडें श्रीन अगर रिवालुशन में रहते हैं वो अपनी आंसर बुक्स की रिवालुशन करा सकते हैं फीस भरकर इगनू रिवालुशन सेंटर पर जाकर श्रीन अगर के हैं लास्ट जेट रिवालेशन सम्मिट करने की ओफलाइन मोड में भी 15th जून ही है along with the demand draft इगनू की तरफ से ये notification जारी करी गई है हमने आज एक और वीडियो अप्लोड करी थी इगनू के students के लिए आप वो भी देख सकते हैं, link description में given है या फिर आप उपर आई में जाकर भी देख सकते हैं, मैंने वहाँ पर भी वीडियो अप्लोड कर दिया so that's it from my side, we'll meet you soon with a new video till then don't forget to subscribe our channel, अगर आपको कोई डाउट हो तो आप comment करके बता सकते हो or you can DM us on instagram, our id is literary nerds underscore or you can also mail us at nerdsliterary at gmail.com we will reply you within 24 hours till then stay home, stay safe and stay connected for more such videos thank you and take care